सब्सक्राइब करिए JobIndex को ताकि आपको government jobs के रिगार्डिंग रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें।
तो guys welcome back to the channel. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Indian Coast Guard के Physical Fitness Test की तैयारी कर सकते हो, क्या है स्टैंडर्ड्स। बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहती है लोगों को Indian Coast Guard की डिटेल्स के रिगार्डिंग, कैसी जॉब है, कैसी लाइफ है, क्या Physical Fitness Test होगा। तो इस चैनल पे बहुत सारी वीडियो मैंने बनाई हुई है जिसमें आप जाकर देख सकते हो कि कैसे आप Indian Coast Guard में जब जॉब करोगे उसके बाद आपकी लाइफ कैसे होगी, क्या वर्क लाइफ है, क्या वर्क कल्चर है, वो सारी वीडियोस भी आप देख सकते हो जाके।
फ्रेंड्स, ये हमारा JobIndex नाम का telegram channel है। इस चैनल पे हम सारी latest government job की इन्फॉर्मेशन डालते रहते हैं और कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है जॉब के रिगार्डिंग वह सबसे पहले इधर डाल देते हैं। तो अगर आप इस चैनल के साथ जुड़ जाओगे तो आपको इधर उधर वीडियोस या इधर उधर न्यूज़ या कोई भी नोटिफिकेशन देखने के लिए भागना नहीं पड़ेगा। इस पॉइंट पे आपको सारे नोटिफिकेशंस एक जगह पे मिल जाएंगे जो भी आपको रेलेवेंट लगेंगे आपके रिगार्डिंग। तो आप इस चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां जाकर इसे ज्वाइन कर सकते हैं।
तो इस वीडियो में अगर हम शुरू करें, हम डिस्कस करेंगे कि Physical Fitness Test आपका क्या होता है, कैसे आपको तैयारी करनी है। देखिए, Indian Coast Guard का जो स्टैंडर्ड होता है वो कंपेरेटिवली नेवी या आर्मी या एयरफोर्स के स्टैंडर्ड से थोड़ा रिलैक्सिंग होता है, तो इसलिए यहाँ की तैयारी करनी भी आपके लिए थोड़ी आसान होगी। जब आप Physical Fitness Test के लिए जाते हैं तो कोई भी आपको फिजिकल इंजरी हो, कोई भी आपको चोट लग जाए, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होती है। यह आपको तब हो सकती है जब आपने कम प्रैक्टिस करी हुई है, सडन आप Physical Fitness Test को देने के लिए चले गए हैं। फौज में भर्ती भी होना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपने फिजिकल फिटनेस को बरकरार रखना। तो इसीलिए आपको अच्छे शूज़ पहनने हैं, अच्छे टी शर्ट पहनने हैं, अच्छा ट्राउज़र होना चाहिए जिसमें आपको कंफर्टनेस बिल्कुल मिले। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी लेके चले गए और तब जब एक्सरसाइज कर रहे हैं तब आप कंफर्ट नहीं है। कंफर्ट नहीं होगे, एक तरीके का मेंटल प्रेशर आप में ऑलरेडी बन जाएगा। जब वो मेंटल प्रेशर आपके दिमाग में ऑलरेडी रहेगा, आप अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाओगे और फिर आपका रिजल्ट उससे अफेक्ट होगा। तो जो इनका टेस्टिंग स्टैंडर्ड है उसमें आपको सबसे पहले 1.6 किलोमीटर की रन कंप्लीट करनी होती है 7 मिनट के अंदर। अगर आप 7 मिनट के बाहर आए हो तो, तो आपको नहीं लिया जाएगा, आप रिजेक्ट हो गए हो। लेकिन अगर आप 7 मिनट के अंदर आए हो तो उसमें भी जो टॉप पे आते हैं उनको अलग रखा जाएगा, जो बाद में आते हैं उनको थोड़ा अलग रखा जाएगा। यह वो लोग ऑब्जर्व कर लेते हैं जो उनके इंस्ट्रक्टर्स होते हैं, जो पीटीआई होते हैं, ट्रेनर्स होते हैं, वो सारी चीज़ें देख लेते हैं। तो अच्छी परफॉर्मेंस करो, 1.6 किलोमीटर कोशिश करो आप 6 मिनट तक आ जाओ और जब आ जाओ उसके बाद फिर आपका कंटिन्यूटी में जैसे ही आप अंदर आ जाओगे आपको एक दो मिनट का पाँच मिनट का रेस्ट मिलेगा। उसके बाद आपको ट्वेंटी उठक बैठक करने होंगे। ट्वेंटी उठक बैठक आपको जो करने पड़ेंगे उन स्क्वाट अप्स का आपको डिस्प्ले करा जाएगा कि किस टाइप से आपको करना है, किस टाइप से आपको बेंड होना है, क्या आपको टाइम ड्यूरेशन लेना है, उस हिसाब से जो इंस्ट्रक्टर आपको बताएंगे आपको करना पड़ेगा। जैसे ही आपके ट्वेंटी उठक बैठक हो जाएंगे उसके बाद आपको दस पुशअप करने पड़ेंगे। जो ये टेन पुशअप्स होंगे ये बिल्कुल प्लैंक शेप में आपको करने पड़ेंगे। हाथ कमर बेंड नहीं होनी चाहिए, पैर बेंड नहीं होने चाहिए, गर्दन ऊपर नीचे नहीं जानी चाहिए। तो इसको भी बड़े तरीके से आपको पुशअप करने पड़ेंगे। तो इसकी प्रैक्टिस डाल लो। ये तीनों टेस्ट जो होंगे एक के बाद एक होते हैं। तो इसीलिए जब कैंडिडेट्स को नहीं पता होता, आप सोचते हैं कि यार दस पुशअप है मैं तो आराम से कर लूँगा, फिर जब आप उधर जाते हैं आप देखते हैं पहले तो 1.6 किलोमीटर दौड़ा दिया, उसके बाद टाइम भी नहीं दिया, पाँच मिनट के अंदर आपको बोला उठक बैठक करो, फिर आप थोड़ा और थक गए, तुरंत जैसे ही वो हुआ दो मिनट के अंदर बोला पुशअप करो, बिल्कुल रेस्ट का टाइम आपको नहीं दिया जाएगा। तो इसीलिए आपका एक्सर्शन जो स्टेमिना आपका लॉस हुआ है वह आपको यह करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम दे सकता है। प्रिपरेशन अच्छे से करिए, बिल्कुल डेली रनिंग करिए, टू किलोमीटर्स तक की रनिंग करिए, आदत डालिए धीरे धीरे, फिजिकल स्ट्रेंथ बिल्डअप करिए, पुशअप करिए, ताकि आपको वहाँ पर प्रॉब्लम ना हो।
तो आई होप यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना।